नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान उस्मानी। रुख करेंगे Bihar की बड़ी खबरों की ओर। पंडारक प्रखंड के टीवर पंचायत में एसडीएम ने जनसंवाद कार्यक्रम किया। इस दौरान कार्यक्रम में योजनाओं को लेकर जनता को सुझाव दिए गए, साथ ही सरकार द्वारा चलाई जा रही लगभग 150 योजनाओं की जानकारी भी दी गई है। इस मौके पर प्रखंड के सभी पदाधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे। इस दौरान पुलिस पदाधिकारी भारत सोनी ने डायल 112 के बारे में भी जानकारी दी और जनता से अपील की है कि हर छोटी मोटी घटनाओं को लेकर इसे तुरंत सूचित करें, जिससे अपराध पर अंकुश लग सके। ठाकुरगंज और बहादुरगंज डिवीजन के बिजली विभाग के कर्मियों ने राजद नेता मुश्ताक आलम के निजी आवास पर मुलाकात कर उनका जोरदार स्वागत किया। गौरतलब है कि पिछले कुछ दिन पहले बिजली विभाग के कर्मियों ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ वेतन डबल करने का ज्ञापन सौंपा था, जिस पर राजद नेता मुश्ताक आलम उनकी समस्याओं को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिले और उनकी समस्याओं से अवगत भी कराया। इसी दरमियान राजद नेता मुश्ताक आलम ने बताया कि बीते कई दिनों पहले Bihar मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नाम पर मुझे एक ज्ञापन सौंपा था, जिसको लेकर पटना में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव समेत ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव को कर्मियों का ज्ञापन सौंपा गया और कर्मियों की मांग समेत उनकी समस्याओं को लेकर सीएम नीतीश कुमार से बातचीत भी की गई है। खबर Nalanda से है, जहां रहुई प्रखंड के मूसेपुर गांव में प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभार्थियों ने बताया कि अब प्रधानमंत्री आवास योजना मिलने से वो बहुत खुश है और ठीक से अपना जीवन भी यापन कर पा रहे हैं। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि खुद आगे बढ़े ताकि हम गरीबों के लिए ऐसी ही योजनाएं प्रधानमंत्री मोदी लेकर आते रहे। वहीं गांव के निवासी बिल्किस जहां ने बताया कि प्रधानमंत्री आवास योजना से पहले बहुत कष्ट में जीवन बीतता था, लेकिन प्रधानमंत्री आवास योजना मिलने के बाद अब हम लोग बहुत अच्छे से अपना जीवन यापन कर रहे हैं।
से
मोड़ा तालाब प्रखंड
रही
रहुई थाना
भगन भैया
जिला।
Nalanda.
अच्छा, कितने आप लोग परिवार हुए?
दस परिवार।
दस परिवार। कौन कौन है घर पे?
घर पे तो ऐसे ही है और तो लड़की सब बाहर में जो शादी हो गया है।
पांच लड़के ती, तीन लड़का हैं और दो अपने हैं।
तीन लड़का जी। जी हाँ। दस।
अच्छा, तो क्या काम धंधा करते हैं आप लोग?
सिलाई का काम करते हैं।
मतलब?
माने टेलर का।
अच्छा, टेलर दर्जी का काम करते
हम लोग बीड़ी उड़ी बनाते
जी।
हैं। अच्छा, तो ये बताइए, पहले आप किस प्रकार से रहते थे, कहाँ रहते थे?
पहले वही ससुराल में रहते थे।
ससुराल?
ये मन ससुराल हुआ मत समझिए।
अच्छा।
इनका माँ बाप को वहाँ में ससुराल हुआ।
अच्छा तो वहीं रहते थे।
जी।
और अब किस प्रकार से रह रहे हैं?
आप तो समझिए इसी मामले में अब धीरे धीरे बना रहे
मतलब बना रहे हैं।
ये जाहिद के।
कौन हुए?
बात है।
जाहिद बाढ़ है।
वार्ड सदस्य।
हाँ।
अच्छा तो ये कि मतलब किस योजना से मिला है आपको?
वही गरीबी पर दी है।
प्रधानमंत्री आवास योजना या कुछ और?
नहीं ऐसे ही।
कोई पता नहीं।
हाँ।
प्रधानमंत्री योजना से।
हाँ।
कितना मिला है रकम?
मिला एक एक लाख बीस हज़ार।
एक लाख बीस।
अच्छा तो अभी किस प्रकार से रह रहे हैं?
अभी तो ठीक है सही है खा कमा रहे हैं और क्या।
बच।
17 नवंबर से लोक आस्था के महापर्व यानी कि छठ पूजा की शुरुआत होने जा रही है। नहाए खाए के साथ शुक्रवार से इस चार दिवसीय छठ पूजा का आगाज हो जाएगा। वहीं छठ पूजा की तैयारी को लेकर जहां छठवर्ती मिट्टी के चूल्हे और बाजारों में खरीदारी कर रही हैं, वहीं जिला प्रशासन और छठ पूजा समितियां छठ घाटों की साफ सफाई करने में भी जुटे हुए हैं। जबकि Bihar शरीफ के मोरा तालाब छठ घाट, सूर्य मंदिर छठ घाट की भी साफ सफाई लगातार मजदूर कर रहे हैं। तो वहीं मोरा तालाब और सूर्य मंदिर छठ घाट में मूर्ति विसर्जन होने के कारण गंदगी का जो अंबार लगा हुआ है उसको भी साफ करने का काम किया जा रहा है। हालांकि छठ पूजा समिति और नगर निगम के कर्मियों के द्वारा ये दावा किया जा रहा है कि पहले अर्घ के दिन ही छठ घाट पूरी तरीके से साफ हो जाएगा, जिससे छठवर्ती इस छठ घाट में अर्घ दे सकें।
फिर नदी के पूरब साइड बसार बिहार छठ घाट है, जो भी महेंद्र जी निर्माण किए। ये बहुत पुराना छठ घाट है, Bihar से Bihar शरीफ का सबसे लंबा छठ घाट माना गया है।
यहाँ पर अभी गंदगी का अंबार दिखा जा रहा है, पानी भी गंदा है।
नगर निगम के द्वारा साफ सफाई किया जा रहा है, दो तीन दिन में सब साफ सफाई सब कर दिया जाएगा। जो भी वगैरह थोड़ा बहुत है, जलकुंभी वगैरह है, ये जमड़ी है, उसको मच्छरदानी सब निकाल दिया जा रहा है, एक दो दिन में सब निकल जाएगा।
क्या व्यवस्था रहता है यहाँ पर नगर निगम की तरफ से?
नगर निगम के द्वारा।
क्या व्यवस्था किया जा रहा है, क्या व्यवस्थाएं हो रही है अभी तक?
यहाँ व्यवस्था ये कि जैसे ब्रेकेटिंग किया जा रहा है और पानी से मतलब कि बांध बांधा गया, तीनों साइड बांध बांधा गया है।
हम्म हम्म।
या पानी से पानी इसमें डाला है, पानी में चूना ब्लीचिंग द्वारा छींट कर इस पानी को भी साफ किया जा रहा है ताकि इसमें पर्यटक लोग छठ अच्छी तरह से कर सकें।
अच्छा, पानी कैसे भरा जा रहा है इसमें?
पानी ट्यूबवेल से भरा जा रहा है, तीन जगह से बोरिंग किया।
कायस्थों के आराध्य देव भगवान चित्रगुप्त की पूजा पूरे Nalanda जिले में बेहद ही धूमधाम के साथ हुई है। इस मौके पर शहर के भराव पर स्थित मंदिर में श्री चित्रगुप्त भगवान की पूजा में कायस्थ परिवारों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और ऐसी मान्यता है कि भगवान चित्रगुप्त मनुष्यों के कर्मों का लेखा जोखा रखते हैं। इस दिन कायस्थ परिवारों ने कलम और दवात की पूजा भी की है।
खबर अररिया से है, जहां फारबिसगंज और ग्रामीण क्षेत्रों में गोधन कुटाई का पर्व बड़ी धूमधाम से मनाया गया। आपको बता दें कि इस पर्व को भैया दूज के नाम से भी कई स्थानों पर जाना जाता है। इस पर्व में गोधन कुटाई के दौरान महिलाएं अपने भाइयों के नाम से बद्दुआ देती हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से भाइयों की आयु जो है वो बढ़ जाती है। इस पर्व को पूर्वांचल, Bihar, झारखंड के इलाकों में गोधन कुटाई के पर्व के तौर पर भी मनाया जाता है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime tv.